केरल के मशहूर Sabarimala मंदिर में रविवार की रात भगदड़ मच गई, जिसमें इकतीस श्रद्धालु जख्मी हो गए हैं। इस भगदड़ में जख्मी श्रद्धालुओं में से कुछ की हालत बेहद नाजुक बनी हुई है। पथनमथिट्टा जिला अधिकारी के मुताबिक भारी भीड़ के कारण सन्निधानम और मल्लिकापुरा के बीच रस्सी से बना बैरिकेड टूटने की वजह से यह हादसा हुआ है। बताया जा रहा है कि इकतालीस दिन के मंडला पूजा की समाप्ति से पहले रविवार को यहां भारी भीड़ उमड़ी थी। भगवान अयप्पा द्वारा पहने जाने वाले पवित्र गहनों थंगा अंगी को मंदिर में पहुंचाने के लिए यात्रा निकाली गई थी, जिसमें हजारों श्रद्धालुओं ने भाग लिया था। Sabarimala के देवास्वम मंत्री कडा कंपाली सुरेंद्रन ने बताया कि थंगा अंगी लाए जाने के दौरान श्रद्धालुओं की भारी भीड़ थी। इसी दौरान पहाड़ी पर रस्सी से बना बैरिकेड टूट गया और रस्सी के सहारे खड़े लोग एक दूसरे पर गिर गए। फिलहाल सभी घायलों का इलाज जारी है। आपको बता दें कि केरल का यह Sabarimala मंदिर विश्व के सभी तीर्थ स्थानों के बीच विशिष्ट स्थान रखता है। एक अनुमान के अनुसार यहाँ हर साल सोलह नवंबर से चौदह जनवरी के बीच देश भर से लगभग पचास से साठ लाख तीर्थयात्री आते हैं। वैसे इससे पहले भी Sabarimala मंदिर में चौदह जनवरी दो हज़ार ग्यारह को भगदड़ मची थी, जिसमें एक सौ छह श्रद्धालुओं की मौत हो गई थी। वहीं भीड़ की चपेट में आने से करीब सौ लोग जख्मी हो गए थे। वो हादसा काफी भयानक था, लेकिन इस बार गनीमत रही कि इस हादसे में जान माल का ज्यादा नुकसान नहीं हुआ है। देखते रहिए DB Live.